नमस्कार दोस्तों स्वाधनों कमें आप सभी का स्वाधत है दोस्तों रक्सा बन्न आ रही है और हर बैन के मन में यही रहता है कि मैं अपने भाई के लिए कुछ अच्छा बनाऊं आज मैं जो बनाने जा रही हूँ वो हर भाई को बहुत पसंद आएगी तहे बड़े हो या आज मैं बनाने जा रही हूँ चोकलेट ब्राउनी तो चलिए शुरू करते हैं चोकलेट ब्राउनी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ एक कप डाग चोकलेट आदा कप मिल्कमेड यह मिल्कमेड वेरा हॉममेड है दो चमच बटर और लगबग 24 मेरीगॉल्ड डिस्किट सबसे पहले मेरीगॉल्ड विस्किट को एक जीपर पाउच में डाल कर क्रस्ट कर लेंगे त्यान रखें इसका पाउडर नहीं बनाएं हमें इसके छोटे छोटे पीसेजी चाहिए विस्किट को कर्श कर लिए अब इसे एक बार साइड में रखते हैं और आगे की तयारी करते हैं अब डाग चोकलेट को डबल बॉयलर में मेल्ट करेंगे अब एक टोप्या में पानी गरम करेंगे उस पे एक रखेंगे बॉल और बॉल में डालेंगे डाक चोकलेट देखिए चोकलेट मेल्ट हो गई है अब डालेंगे बटर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए बटर मेल्ट होके मिक्स हो गई है और चोकलेट में अच्छी शाइन आ गई है अब इसमें डालेंगे मिल्क मेल्ट देखिए मिल्क मेल्ट भी अच्छे से मिक्स हो गई है अब गैस को करते हैं बन अब करश किये मेरी गॉल्ट विस्किट में चोकलेट मिक्स करते हैं मिस्रन अच्छे से मिक्स हो गई है अब इसे एक टे में सेट करेंगे अब एक टे पर क्लीन फिलिम लगा कर मिस्रन को फेलाएंगे अगर आपके पास क्लीन फिलिम नहीं हो तो आप टे को बटर या घी से भी ग्रीस कर सकते हो अब इस ट्रे को एक गंटा के लिए फ्रीज में सेट होने के लिए रखेंगे एक गंटे के बाद ब्राउनी सेट हो गई है अब इसकी करते हैं कटिंग देखिए ब्राउनी का कितना अच्छा टेक्षर आया है रक्षा बंदन भाई बेनों का ही त्योहार है अगर बेने अपने भाईयों के लिए ब्राउनी बना कर ले जाएंगे तो भाईयों का तो खुशी का ठीकाना ही नहीं रहेगा अगर आपको मेरी ये रेसी भी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें